अगर आपके बच्चे भी जाते हैं स्कूल और आप लंच बॉक्स के लिए हमेशा टेंशन में रहती हैं कि आज क्या दिए, आज क्या दिए तो बहुत ही बेस्ट रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आज हम बनाएँगे Dora cake, जिसे बच्चे बहुत इंजॉय करके खाने वाले हैं और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है और इसे आप उनके लंच बॉक्स में हफ़्ते में दो से तीन बार तो ज़रूर दे सकती हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने लिया है एक छोटा कटोरी आटा और उसमें डाल देंगे आधा कटोरी दूध, साथ ही एक इलायची को तोड़ के डाल देंगे और दो तीन चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी की जो मात्रा है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये आटा जो है वो गेहूँ का आटा है। अब इन सारी चीज़ों को हम इस तरीके से पहले मिक्स करेंगे ताकि दूध अच्छे से सोख हो जाए आटा के अंदर। और एक छोटा कटोरी हमने आटा लिया है तो लगभग इसमें चार से पाँच छोटे छोटे Dora cake तैयार हो जाएँगे। तो इसे आप चॉकलेट चीला भी बोल सकते हैं। अब बैटर जो है वो बहुत ठीक हो गया था तो हम इसमें डाल देंगे आधा कटोरी और पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम जितने अच्छे से मिक्स करेंगे वो उतना ही फ्लफ़ी बनेगा, मतलब कि इसमें लम बिल्कुल भी नहीं आने देना है, लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ने देना है। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसे मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे जो है ना बैटर हमारा रेडी है। तो इसमें हम दो चम्मच चॉकलेट पाउडर जो होता है, कोकोआ पाउडर, वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसके अंदर और बच्चे बहुत पसंद करते हैं चॉकलेट फ्लेवर की वजह से। और उन्हें आप बोलिए कि ये Dora cake है, डोरेमोन वाला या फिर पैन केक, तो वो बहुत पसंद से खाने वाले हैं। अब यहाँ पे बैटर हमारा रेडी हो गया है। तो हमने लिया है नॉन स्टिक तवा, तो जिस पे घी और तेल का ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो बिल्कुल ज़रा सा हम इस पर घी बस ऐसे ग्रीस करने के लिए लगा देंगे और एक स्पून हम इसमें बैटर को डालेंगे और उसे खुद से ही फैल जाने देंगे, मतलब हमें नहीं फैलाना है, वो खुद से फैल जाएगा। और इस टाइम पे गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। अब ढक करके हम Dora cake को दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे एक साइड से पकने देंगे, जब तक कि इसके ऊपर का जो हिस्सा है वो सूख नहीं जाता है। तो थोड़ी देर के बाद ये देखिए ये अच्छे से ऊपर से सूख गया है। तो अब हम इसे फ्लिप कर देते हैं और दूसरे साइड से भी गैस के फ्लेम को हाई करेंगे और दो तीन मिनट तक इसे दबा दबा के अच्छे से पका लेंगे। ये बहुत स्वादिष्ट लगता है, बच्चे तो बच्चे हैं, बड़े भी इसे बहुत पसंद करते हैं। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए मेरे बताए गए तरीके से। और बिल्कुल कम ऑयल और तेल में ये चीज़, ये जो Dora cake है वो बन जाता है और गेहूँ के आटे में बनता है, इसलिए बहुत हेल्दी है। तो आप बच्चों को हमेशा दे सकते हैं रेगुलर बेस पे। और जब उन्हें सर्व कीजिए तो इसके ऊपर हल्का सा हनी डाल दीजिए, इससे और इसका टेस्ट बढ़ जाता है। और ये देखिए हमारा बहुत ही स्वादिष्ट Dora cake बन करके रेडी है। तो लाइफ में खाइए पीजिए और मज़े कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।